ओम सिरी गनेशा नमदोस्तो एस्टो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्जिक्ष वागत हैं दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 13 अक्टूबर रविवार के रासी फल के बारे में की यह दिन करक राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन लिकिन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपोन जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आ आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिसस समय समय पर आप लोगों तक हमारी इने विडियो पहुंच सके चड़ी दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा करक राशी वालों के लिए रवी वार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पोजिटिव रहने वाला हैं दोस्तों आज प्रकड़्ती आपका कोई लाबदायक और महत्पपूर्ण समाचार मिलने से आप स्वैम को आत्मबल और भावनात्मक रूप से बहुत अधिक शशक्त महसूस करेंगे रुके वे काम को पूरा करने के लिए आप पूरी महनत लगा दो आज का दिन आपके लिए बहुती लाबदायक दिन शाबित हो होने वाला है आज कोई महत्पपूर्ण समाचार आपको अवश्य मिलेगा आर्थिक समस्य हल होंगी रुके हुए किसी जमीन जायजाद सम्मंदित कारों में आपको सफलता मिलने के आज योग बन रहे हैं किसी पुराने मित्र से मुलाकात होने से मन बहुती प्रसन रहेगा आज सुक्षिवदाओं जैसी चीजों को खरीदारी में समय व्यत्तित होगा अपनी प्रतिबां और चमताओं को समझें इससे आपके व्यत्तित में और अधिक निखार आ जाएगा तथा समाज में आपकी छवी भी निखरेगी आज का दिन व्यस्तता पूर्ण रहेगा काम का बहुत अधिक बोज रहेगा प्रंतु सफलता मिलने से ठकान हावी नहीं होगी और उत्सा आपका बना हुआ रहेगा घर में महमानों के आगमन से मौज मस्ती में भी समय व्यत्तित होगा अपनी योजनाओं को सफल बनाने का आज का दिन बहुती उत्तम हैं काफी लंबे समय से चली आ रही किसी परिशानी से आज आपको मुक्ती मिलेगी जिससे आप आज खुद को तनाव मुक्त महसूस करेंगे और आर्थिक मामलों में भी ठोस और महत्वपूर्ण निर्णे लाबदायक साबित होंगे दोस्तों समय की चाल आपके पक्ष में हैं इसका आप आ प्रणाली की वज़े से आप लोगों के शमक्ष प्रशंसा का पात्र रहेंगे परंतु कोई भी काम अत्वा योजना की पहले रूप रे का अवश्य बना लें आपके लिए बहुत यच्छ रहेगा दोस्तों अनेक प्रिकार की सफलता हैं आज आपको अवश्य प्राप्त ह होने वाली हैं दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता हैं दोस्तों अपने क्रोध वे जल्दवादी जैसे स्ववबाब पर आप नियंतन रखें किसी संबंदी या पडोसी के साथ वाद विवाद जैसी इस्तिति उत्पन हो सकती हैं बहतर कुछ अनहोनी होनी जैसी आशंका होने का आज भे रहेगा अपने श्वबाब पर नियंतन रखें क्योंकि कभी कभी आपके क्रोध पूर्ण वानी दूसरों को आहत कर देती हैं साथी संबंदों में भी कटूता आ सकती हैं दोस्तों आयके संसादनों में कमी रहेगी खर्चे वर करार रहेंगे इसलिए अपने बजट के अनुशारी खर्च करें कुछ ऐस्वस्तता महसूस करेंगे लेकिन आपका कॉन्फिडेंस आपको एक्टिव बनाकर रखना होगा दोस्तों साथी साथ दूसरों की वज़े से किसी प्रकार की धन हानी भी हो सकती है चचे आपके लिए कुछ नकार अत्मक वातावरन उत्बन कर सकते हैं और किसी बात को लेकर कहा सुनी भी हो सकती है परंतु जरासी सावधानी आपको परेसानियों से मुक्त रखेगी घर के बड़े बुजर्गों की अवहेलना बिलकुल ना करें कभी कभी लापरवाही और आलस क की वज़े से आपके बंतिक कारों में रुकावट आ सकती है साथ ही अपने विचारों में भी लचीलापन रखें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के शिरेनी वाली है दोस्तो वेवाहित जीवन में समान जश रहेगा मनोरं परिवारिक वातावरन आज सुखद बना हुआ रहेगा प्रेम संबंदों में भी प्रगड़त आएगी रोमांटिक माहुल रहेगा निकट संबंदियों के यहां डिनर पर जाने का भी प्रोग्राम आप बना सकते हैं काफी समय बाद घर से निकलना वे लोगों से मिलना फूर्ती प्रदान करेगा परिवारिक वातावरन खुसनुमा रहेगा घर के सभी सदस्ये एक दूसरे के साथ समय व्यतित करेंगे बहारी संबंदों से सावधान रहें इनसे मान हानी होनी की भी संभावना है परिवार के व्यक्ति आप से कुछ नाराजगी व्यक्त करेंग क्योंकि काम की व्यस्तता के कारण आप परिवार को समय नहीं दे पा रहे हैं इसलिए उनके लिए भी कुछ समय आप अवश्य निकालें विवाहित संबंदों में कुछ समय से चल रहे तनाव को साथ बैठ कर सुल जाने में सफलता मिलेगी और घर का वातावरन पुन्हें शु आने से तनाव रह सकता है परन्तु आपकी पेमेंट आने से आर्थिक इस्तिती मजबूत रहेगी इसलिए फिक्र करने की आवश्यक्ता नहीं है किसी उच्छ अधिकारी का शयोग आपके कारों में मन मुताविक सफलता प्रदान करेगा साथ ही कोई बड़ा ओर भी मिलने की भी आज संभावना है सरकारी शेवारत व्यक्तियों के ऊपर काम का अधिक बोज आज पढ़ सकता है कारे छित्र में कोई भी निलने अकेले ना ले बलकी टीम वर्क बना कर काम करें इससे वेवस्ता उत्तम बनी रहेगी आर्थिक मामलों पर किसी पर अधिक भरोसा ना करें और ना ही किसी प्रकार का समझोता करें दोस्तो वेवसाय छेत्र में आपको अपनी मेहनत के अनुरूप बहतर परिणाम हासिल होंगे आज आपके भाग्य का आपको अधिक सयोग प्राप्त होगा नोकरी पेशा व्यक्ति किसी सरकारी मामलों में फस सकते हैं सावधान रहें वेवसाय के परिस्तितियां आज अनुकूल बनी रहेंगी अपना पूरा ध्यान बिजनिस पर केंदरित करें किसी बड़े अनुबंद के मिलने की आज संभव ना हैं वेवसाय किसी भी बहारी व्यक्ति से आप शेयर ना करें कोई इसका अनुचित उप्योग कर सकता है और ओर्डर संबंदित सभी कारों में पक्के बिलका आप उप्योग करें दोस्तो नौकरी करने वाले जातकों के लिए आज का दिन बहुती लाबदाएक दिन रहने वाला है दोस्तो नौकरी से संबंदित आज आपको बहुती अच्छी खुसकबरी आवस से प्राप्त होंगी जिससे आपको काफी खुसी का अनुबब होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो गैस और ऐसे डिटी से आज परिशानी रहेगी खान पान में सहियम रखें विवस्तित दिन चरिया रखने की आज आवश रकता है स्वास्त मौसम क बदलाव की वज़े से ठकान अनुबब और कमजोरी महसूस होगी अपना इम्यून सिस्टम रखें जिहां दोस्तो अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वास्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विश करते हुए बहते हुए जल में छोड़ दें और साती सात अपनी मनों काम नहीं मांगें या दोस्तो ऐसा करने मात्र से ही भगवान शुरदेव बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त प कमेंट स्बोक्स में जै सुरदेव ववस्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद